आज महीने के पहले दिन आम आदमी को बड़ा झटका लगा है। बता दें कि एक मार्च को एलपीजी सिलेंडर के नए रेट में एक सौ पाँच रुपये का इजाफा हुआ है। यह इजाफा कमर्शियल सिलेंडर में किया गया है। उम्मीद लगाई जा रही है कि सात मार्च के बाद घरेलू एलपीजी सिलेंडर भी महंगा हो जाएगा, क्योंकि अभी उत्तर प्रदेश समेत पांच राज्यों में विधानसभा का चुनाव हो रहे हैं। यूपी में छठे चरण की वोटिंग तीन मार्च और सातवें चरण की मतदान सात मार्च को है। ऐसे में सात मार्च के बाद और महंगाई देश में बढ़ सकती है। अभी थोड़ी राहत है कि छह अक्टूबर दो हज़ार इक्कीस के बाद घरेलू एलपीजी न तो सस्ता हुआ है और न ही महंगा हुआ है। अलबत्ता इस दौरान कच्चे तेल की कीमत 102 डॉलर प्रति बैरल भी पार कर गई है। इस दौरान कमर्शियल सिलेंडर की कीमतों में अच्छा खासा बदलाव देखने को भी मिला है। पांच राज्यों में विधानसभा चुनाव को लेकर नॉन सब्सिडी वाले गैस सिलेंडर की कीमतों में कई महीनों से राहत है। कच्चे तेल के दाम एक सौ दो रुपये प्रति बैरल पार होने के बावजूद छह अक्टूबर दो हज़ार इक्कीस से घरेलू एलपीजी सिलेंडर के दाम का कोई बदलाव नहीं हुआ है। बता दें कि रूस और यूक्रेन में जिस तरीके से युद्ध छिड़ा है, उन युद्ध का, उन लड़ाइयों का असर पूरे विश्व पर पड़ना है। और महंगाई, चूँकि इंटरनेशनल बाजार में कच्चे तेल की कीमत में इजाफा हुआ है, लेकिन हमारा देश भारत की बात की जाए तो फिलहाल अभी स्थिति पहले जैसी ही बनी हुई है। वजह जो है पांच राज्यों की विधानसभा चुनाव है। जैसे ही चुनाव खत्म होगा, यानी कि दस मार्च के बाद तमाम बढ़ोतरी आपको देखने को मिलेगी। आम लोगों के पैकेट पर एक बड़ा बोझ जो है वो पड़ने वाला है। फिलहाल कमर्शियल गैस में एक सौ पाँच रुपये का इजाफा हुआ है और घरेलू एलपीजी पर फिलहाल नहीं हुआ है, लेकिन ऐसे कयास लगाए जा रहे हैं चूंकि इंटरनेशनल बाजार में रेट इजाफा होना जाहिर सी बात है कि हमारे आपके पॉकेट पे भी असर डालेगा। और कहीं ना कहीं अब यह स्पष्ट हो गया है कि इजाफा तो होना ही है। तो उत्तर प्रदेश में पांच राज्यों के परिणाम जब आ जाएंगे दस मार्च के बाद जो है तमाम चीज़ों में बढ़ोतरी देखने को मिलेगी। फिलहाल कमर्शियल गैस में इजाफा हुआ है और एक तो महंगाई इस देश में शुरू से एक मुद्दा रहा है और वर्तमान बात की जाए तो लगातार कोरोना काल में जिस तरीके से तमाम छोटे व्यवसाय ठप हुए, महंगाई चरम पे गए, लोगों के आय कम हुए, बावजूद महंगाई जो है वो एक के बाद एक सीढ़ी जो है वो टपता गया और ऐसे में एक बार फिर से महंगाई जो है वो बढ़ने वाली है, क्योंकि महंगाई की मार आम जनता झेल ही रही है। तो फिर एक बार फिर से तमाम चीज़ों के दाम जो है वो बढ़ेंगे। फिलहाल जानकारी है कि कमर्शियल जो गैस है उसमें एक सौ पाँच रुपये के इजाफा हुआ है और घरेलू गैस पे फिलहाल अभी एक रुपये की बढ़ोतरी नहीं हुई, लेकिन अमूल्य दूध पर दो रुपये प्रति लीटर बढ़ा जरूर दिया गया है।